हेलो जी, राम राम जी, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो गाइस, अभी सुबह के बज गए हैं छः और मैंने सुबह उठते ही सबसे पहले लगा दी है मशीन, क्योंकि आज मुझे धोने थे कपड़े। वैसे तो मैं पाँच बजे उठ गई थी, लेकिन मैं फिर लेटी रही थोड़ी देर। फिर मैंने सोचा थोड़ी देर में उठती हूँ, कपड़े धोने के लिए मशीन भी लगानी है। तो मशीन लगा करके मैं आ गई हूँ झाड़ू लगाने के लिए, क्योंकि मेरा वैसे तो सबसे पहला काम झाड़ू लगाने का ही होता है, लेकिन आज मैंने पहले मशीन लगाई है और अब मैं झाड़ू लगाऊँगी सारे में। और एक झाड़ू लगाना सुबह सुबह बहुत ही ज़रूरी होता है, इसलिए भी झाड़ू मतलब ज़रूरी काम होता है झाड़ू का। और वैसे भी ना आजकल गर्मी इतनी ज़्यादा होने लगी है, बहुत ही ज़्यादा, तो अगर थोड़ा सा भी लेट हो जाए ना काम करने में तो सूरज इतनी तेज़ निकलता है तो सर में दर्द होने लगता है। सूरज बहुत ज़्यादा धूप हो गई है आजकल, मतलब धूप ना बहुत ही तेज़ निकलती है, तो धूप में काम होने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। इसलिए मैंने सुबह ही अपना काम में लग गई हूँ मैं अपने, तो धूप से पहले पहले अपना सारा काम ख़त्म हो जाएगा। और कपड़े धोने का काम ऐसे ही होता है, क्योंकि डायरेक्ट धूप शुरू में यहीं आती है तो कपड़े वगैरह धुलने में फिर बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। इसलिए अपना सुबह ही मशीन लगा दी है तो कपड़े अपने आराम से धुल जाएँगे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। और गाइस, बाहर का मौसम ना इतना अच्छा हो रखा है, मतलब सुबह सुबह इतना बढ़िया लगता है। एक तो ठंडा हो रहा है, बिल्कुल भी अभी गर्मी नहीं है, तो बहुत ही अच्छा लग रहा है। और यहाँ पर मैं अपना धनिया पानी पीने के लिए बैठ गई हूँ। ये मेरा डेली का रूटीन है, क्योंकि जब से गर्मी होने लग गई है ना, तो जब से मुझे गर्मी में ना इतनी दिक्कत होती है। एक तो मुझे ना जैसे गर्मी ज़्यादा होती है तो हम अंदर ही सोते हैं, चाहे कितनी भी गर्मी हो कितनी भी ठंड हो, हम अंदर ही सोते हैं बारह महीने। और यहाँ करीब छः सात साल से हम रह भी रहे हैं। तो गाइस, जब से मैं मतलब यहाँ से अंदर सोती हूँ ना, तो गर्मी ज़्यादा होने पे मुझे इतनी दिक्कत होने लगती है। मुझे ऐसा लगता है जैसे सांस आना ना भारी हो रहा है, मतलब सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। ज़्यादा गर्मी ना मुझे बिल्कुल भी सहन नहीं होती। और वैसे अगर मौसम थोड़ा ठीक रहे या बारिश वगैरह आ जाए, थोड़ा ठंडा सा रहता है, तो उसमें ना मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। लेकिन अगर गर्मी है तो गर्मी में ना मुझे सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। और धनिया पानी पीने का इतना फ़ायदा है, एक तो गले में अगर कोई हमारे इन्फेक्शन वगैरह रहता है वो भी इससे दूर हो जाता है। और वैसे भी धनिया पानी के और भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। तो यहाँ पे मैंने कपड़े लत्ते अपने सभी धो दिए हैं। मैं अपनी पूजा करने के लिए आ गई हूँ यहाँ पे, क्योंकि पूजा ना हमें डेली करनी चाहिए। और जैसा कि कोई मतलब लेडीज होती है ना, अधिकतर बीमार रहती है, जैसे कि मैं रहती हूँ, उन लोगों को तो पूजा वैसे भी सुबह ज़रूर करनी चाहिए, क्योंकि सुबह सुबह पूजा कर लो तो मन मन एक तो शांत रहता है और वैसे बहुत अच्छा लगता है। और मेरा बाहर का काम सभी ख़त्म हो गया है। यहाँ पे मैं सब्ज़ी बनाने की तैयारी कर रही हूँ। तो बच्चों के पापा भी ड्यूटी से आ गए हैं। तो ये पहले मतलब गर्म पानी के साथ में तिरफला लेते हैं। तो मैं यहाँ पे सब्ज़ी काट रही हूँ, ये अपना तिरफला ले रहे हैं और निहाल बना रहा है आज चाय और दूध गर्म करेगा अपने लिए और आदि के लिए। तो मुझे ये तो फ़ायदा हो गया है कि बेटा मेरा चाय वगैरह बना देता है। जैसे कि मैं सब्ज़ी काट रही हूँ, मैंने इससे बोल दिया है कि आप चाय बना लो तो चाय ये बना लेंगे आराम से, कोई भी दिक्कत नहीं होगी और मैं अपनी सब्ज़ी आराम से यहीं पे काट लूँगी। और वैसे तो सुबह छोटे बड़े काम इतने हो जाते हैं, बहुत सारे, ऐसा नहीं है कि शहर में रहते हैं तो कुछ काम नहीं है। और बेटा मेरा चाय बना रहा है और ये बोलता है कि मम्मी जी दो काम तो आपने मुझे ही दे रखे हैं, एक तो दूध लाने का और एक चाय बनाने का। और जब से ये चाय बनाने लग गया है ना, तब से मुझे भी आलकस्सा थोड़ा आता है। मैं इसे ही बोल देती हूँ कि चाय बना लो और दूध भी अब यही ले आता है अधिकतर। और बाजी दिन जब इसे नहीं लाना होता, इसका मन नहीं होता तो ये मना कर देता है कि आज मैं दूध बिल्कुल भी नहीं लाऊँगा तो उस दिन ये बिल्कुल नहीं लाता है। लेकिन मैं भी सोच लेती हूँ, कोई बात नहीं, बच्चा है। तो बस ऐसा ही है ये मतलब और आदि ये यहाँ पे दूध लेके आ गया है अपना, बहुत ज़्यादा दूध गर्म है, बोल रहा है मम्मी जी बहुत गर्म हो रखा है। तो निहाल ने ही इसे दूध गर्म करके दिया है और ये अपना दूध भी लेके आ गया है और बोल रहा है मैंने चाय गैस पे धर दी है। तो हम लोगों के लिए चाय भी मतलब ये बना देगा तो चाय गाइस लेके आ गया है। तो हम यहाँ चाय पी लेते हैं, निहाल के पापा भी अपना ड्रेस चेंज करके बैठ गए हैं। तो सुबह साथ में ही बैठ के बाहर ही चाय पी रहे थे, क्योंकि बाहर का मौसम काफ़ी अच्छा हो रखा था तो अंदर बैठने का बिल्कुल भी मन नहीं था। बाहर का ही मौसम ठंडा था आज, और बाहर का काम सभी ख़त्म करके अब मैं आ गई हूँ किचन में, और आज मैं बना रही हूँ यहाँ पे तोरी की सब्ज़ी। और मैं गाइस सिंपल तोरी बनाऊँगी, वैसे ज़्यादा मिर्च मसाले नहीं डाल रही हूँ, और मैं हरी मिर्च डाल के ही तोरी की सब्ज़ी बनाऊँगी, क्योंकि मेरा कई दिन से ना तोरी खाने का बहुत ज़्यादा मन कर रहा था, मुझे तोरी की सब्ज़ी अच्छी लगती है। तो नीचे ही तोरी मतलब सब्ज़ी वाले भैया आ गए थे, मैंने उनसे बोला कि आप तोरी ले आना तो ये तोरी ले आए थे नीचे जाके तो इसलिए आज मैं तोरी बना रही हूँ। क्योंकि ये दिन में यही रहते हो तो सुबह रोटी का काम मैं जल्दी कर देती हूँ, क्योंकि नाइट शिफ्ट चल रही है तो फिर मैं दोपहर में खाना नहीं बनाती, दस ग्यारह बजे तक अपना खाने का काम ख़त्म कर देती हूँ, क्योंकि इनकी शिफ्ट ना चेंज होती रहती है तो उससे ना थोड़ी प्रॉब्लम आती है, पहले नाश्ता बनाऊँगी फिर लंच बनाऊँगी तो इसलिए मैं सारा काम इकट्ठा ही कर देती हूँ। और बच्चे आजकल टिफ़िन लेके जाते नहीं हैं स्कूल में। पता नहीं बच्चे, बच्चों के आजकल क्या हो रखा है, मैं बना भी देती हूँ लेकिन बोलते हैं हमें भूख नहीं लगती है स्कूल में। तो गाइस यहाँ पे मैं सिर में आज मेहंदी लगा रही हूँ, क्योंकि मेरे सिर में ना आज ऐसे गर्मी बढ़ गया है, थोड़ा दर्द रहने लग गया है, तो इसलिए मैंने सोचा मेहंदी लगाऊँगी तो सिर में थोड़ी ठंड सी आ जाएगी। गर्मी में वैसे भी मेहंदी लगा लेनी चाहिए, क्योंकि सिर में भभके की वजह से ना मेरे सर में दर्द होने लगता है, इसलिए मैं सर में अपने मेहंदी लगा रही थी। और क्योंकि मतलब घर का काम सारा खुद ही देखो तो थोड़ा अपने लिए भी कुछ कर लेना चाहिए, इसलिए मैंने सोचा अपना काम रोटी वगैरह मैंने सब इनको बना के खिला दी थी, तो मैंने सोचा मैं सर पे मेहंदी लगा लूँगी और दो तीन घंटे अपना रखूँगी और फिर बाद में वॉश कर लूँगी सिर को।
तो मेहंदी मेरी लग गई है और ये मैंने हाथों पे ग्लव्स डाल के जब मेहंदी लगाई थी, नहीं तो हाथ ना मेहंदी के हो जाते हैं तो फिर गंदे से लगने लगते हैं। और मैं ना ऐसे पोलोथीन ली है और इसे मोड़ के ऐसे सिर पे बाँध लूँगी। इससे क्या होगा, एक तो मेहंदी सूखेगी नहीं और मेहंदी सूखेगी नहीं, कलर अपना सारा सिर में ही छोड़ देगी। तो मेहंदी ना उतरने में थोड़ी दिक्कत नहीं होती है इस तरह। अगर सिर ऐसे ही खुला रखते हैं तो मेहंदी सूख जाती है और फिर जल्दी से ना वॉश करते हैं जब सिर को तो वॉश नहीं हो पाती है। और इस तरह थैली लपेट के ना थैली में हल्का सा कोई छेद कर लो ताकि इसमें हवा थोड़ी पास होती रहे तो उससे ना भभका नहीं बनता है सिर में, नहीं तो मेहंदी से भी ना सिर में दर्द हो जाता है। तो गाइस यहाँ पे मैं मेहंदी लगा के अब खाना खा लेती हूँ। मैं भी बच्चों को मैंने पहले ही खिला दिया था। और यह है मेरी तोरी की सब्ज़ी, नींबू रोटी। तो तोरी मुझे नींबू के साथ में बहुत अच्छी लगती है तो आप लोग भी खा लीजिए खाना। तो गाइस धूप काफ़ी हो चुकी है, मशीन के कपड़े थे, ये भी सूख गए हैं। तो मैं इन कपड़ों को भी उतार लेती हूँ, क्योंकि कपड़े पूरा दिन धूप में पड़े रहेंगे तो इनका कलर भी फैड हो जाएगा। और यहाँ पे मैं बाल वॉश करके अपने आ गई हूँ और अभी टाइम करीब डेढ़ बजे का है। तो मैं पहले अपने कपड़ों की तय करके रखूँगी और बाल मैंने वॉश कर लिए थे तो चुन्नी मैंने सिर पे बाँध ली है क्योंकि बाल मेरे अभी गिल्ले हैं और कपड़ों की तय मैं साथ के साथ बना दूँगी तो इससे क्या होगा ना, कपड़ों में सलवटें नहीं आएँगी। और आज बच्चों के पापा भी जल्दी उठ गए थे थोड़ा तो वो बच्चों के कपड़ों पे प्रेस कर रहे हैं इधर ही साइड में ही। बच्चों के जो ड्रेस वगैरह होती है उसी पे वो प्रेस करेंगे। और जो अपने कपड़े लगते होते हैं, अगर इन्हें हम साथ के साथ ही लगा देते हैं तो घर में भी हमारे साफ़ सुथरा रहता है। अगर कपड़े ऐसे ही पड़े रहेंगे शाम तक, कल तक तो फिर ये कपड़े पड़े हुए भी गंदे लगते हैं और कपड़ों में सलवटें इतनी आ जाती हैं बहुत ज़्यादा। कपड़ों की तय मेरे सभी हो चुकी है और अब बच्चे जो हैं दिन में बिना कपड़े लेकर ही सोते हैं। मतलब इन्हें कितना भी बोल लूँ, ये करते ऐसे ही हैं। और ये पिल्लो कवर वगैरह मैंने धोए थे, ये भी मैंने तकिए पे चढ़ा दी हैं और मैं थोड़ा रेस्ट कर लेती हूँ क्योंकि पूरा दिन मुझे ऐसे ही हो गया है। और गाइस अभी शाम के बज गए हैं साढ़े चार और बच्चे समोसे लेके आए थे। आज बच्चों का मन था कि हम समोसे खाएँगे तो आप लोग भी खा लीजिए हमारे साथ समोसे। तो इस वीडियो का भी हम।